हालो गाइज वेलकम बैक तो माई चैनल मैं स्निवेदी आपकी सहीली कैसे ही आप लूँ आज का टॉपिक है ये गार्णियर क्लेंजिंग वाटर के उपर इसको मैं यूज करती हूँ और एक साल से यूज कर रही हूँ इसका जो रिव्यू है बहुत अच्छा है तो मैंने रिव्यू देखके इसको यूज करना सुरू किया था हैng ये बेस फ्रॉटरर लेकिन मैं अपने लिए यूज करती हूँ कैसे अना देन में एक दो बार मैं इससे फेस क्लेंग कर लेती हूं पिर भी मैं इससे घर का काम गेरा रेता है तो रात जब सोने जाते हैं तो इससे क्लेन कर लेती हूँ तो हाइडरेट रहता है स्किन और स्मूध भी रहता है और ये एक अच्छा प्रोड़क्ट है इतने दिन यूज करने के बाद भी मैं अगर दूबारा भी खरीदना चाहूं तो इसको भी खरीदूंगी क्योंकि ये ट्रांस्पोर्मल कहीं जाने के लिए भी बेस्ट है कहीं ल होता है तो है जाने के अच्छाँ कि मैं यूज के लिए जगते है और स्मूदिब साथ़ कर दो है तो है है और मताच भी मैं दो दो थाजरा कर दो हैं कि दो हैं जग्टाबरत कि वैंचा जो आगार इसका जो बेस्ट पार्ट ये है कि कोई पता होगा या नहीं ये तो नहीं पता कि मैं एक कोटन से ही आपको दिखाए कि मैं रोप्स्टिक को रिमूप की और मेरे जो आईलाइनर को भी रिमूप की लेकिन इसलिए नहीं होता क्योंकि जो निकल की कोटन में जाता है वो बापस नहीं लगता इसलिए वो मतलब यहां से निकाला और यहां से लगा है तो मेकस अप नहीं हुआ तो यह बेस्ट पार्ट है उसके लिए अल्यड़ी एक साल से मैं यूज़ कर रही हूं और जो आलसी होते हैं आलसी इन दशैंस हम लोग जाते हैं फेस्वास करते हैं और मेकअप रिमूब करते나ं लेकिन क्या होताइं कभी कभी जब ov care जाते दो बहुत Just a ौच नहीं होता जाकि बाट करो इसको और उसको माश्राइस करो आपसे निकालो तो मस्सक्राइस करो गोंट देशा क करने के लिए पेसिंस नहीं होता है और चुम सूछाते हैं मेरेуск जो भी लगाते हो रात के सूछना चाहिए कभी कभी बहुत थक जाते हैं तो यह क्या बोलते हैं एक सलयशन ऐसा है जो हमेशा आप पास रख सकते हैं और एक वाइप में सब निकल जाता है बेस्ट प्रड़क है और सबसे बेस्ट है कि इसका यह लिक पगईरा नहीं होता है तो पर्स में किसी में भी रख कि आप ले सकते हो मतलब कहीं भी जाओ आप इसको इजिली केरी कर सकते हो सोती सोती आप क्लीन कर सकते हो अगर जादा भी अगर टायड होगे हो तो सोती सोती भी क्लीन कर सकते हो एक साल से यूज कर रहे हूँ और मेरे लिए बेस्ट प्रड़क है और इसमें कोई आलकल नहीं है और फ्राग्रेंस नहीं है कुछ नहीं है इसा है के कोई भी product आप अगर use करते हो इसमें अगर ज्याद explores रहता है खुश्बु रहता है तो ये क्यमिकल इफ प्रेंट σας ना चाहिए, खुश्बुु कि जब हम clean करते हैं। तो धी खुश्बु की जब की wij パच्छे से clean और monitor और मैंने रिमू किया और यह सब ड्राइ नहीं लग रहा है वैसे ही मेरा ओईली स्कीन है पर मुझे फील नहीं होता मेरी लिए तो बेस्ट प्रोडॉक्ट है और मैं हमेशा यूज करती हूं इसको हमेशा लेके घुमती हूं आप सब भी ट्राइ करना अगर होगा तो और यह जो है यह हर्प को यूज कर सकता है किसी भी टोन के लिए बेस्ट ही है ख्रेम करने के लिए और अगर ड्राइ जाता लगता है किसी को तो पूपर से मौशल लगा सकता है लेकिन यह ड्राइ होता ही नहीं है ड्राइ लगता ही नहीं है जैसे कि मैं पाने में फीश वास क करके नॉर्मली आओ कोई तो कैसे फील होता है वैसे ही फील होता है तो यह गानियर का जो इसकी नेचुरल है यह तो मुझे बहुत पसंद है आप लोग भी यूज कीजिए आपके सामने ही मैंने देखाया पुरा लगा के वैसे और कोई तो मेकप दिल करती नहीं हूँ जब ही करती हूँ निकालने के लिए मुझे बहुत तकलिफ होती क्योंकि बहार जाओ आओ फिर कोई काम करते करते हैं फिर इसको इसको फेस वास करो क्लीन करो इता टाइम भी नहीं होता है तो इसको यूज करना तो बनता है और इसको मैं दिन में दो तिन बार यूज करती हू जबी भी मन किया थोड़ा सा ऐसे ख्लीन कर लेती हूं चहरा तो अच्छा फील भी अच्छा होता है So guys, आसका वीडियो आपको कैसा लगा अगर अच्छा लगेगा तो प्लीज लाइक सेर और सब्सक्राइब मैं चैनल Thank you so much for watching my video और करोना का time है, stay home, stay safe Take care, bye